साउथ फिल्म्स में काफी समय से अपनी सिनेमेटोग्राफी के लिए मशूर सेंथिल कुमार के फैंस के लिए गुरी खबर है। उनकी वाइफ और पेशे से योग इंस्ट्रक्टर रूही का गुरुवार को लंबी मिमारी के बार निधन हो गया है। वो पिछले कुछ दिनों से अपना इलाज करा रही थी और वो सिकंदराबाद के किम्स हॉस्पिटल में एडमिट थी। मल्टिपल ओर्गन फेलियर की वजह से उनका निधन हुआ है। उनकी निधन से साउथ फिल्म इंडस्ट्री में शोक की लह डोड़ गई है। फिल्म इंडस्ट्री से ना जुड़े होने के बाद भी रूही सभी की चहेती थी और काफी मिलनसार भी थी। सेंथल की टीम ने स्टेटमेंट जारी कर ये दुखत खबर खुद दी है। स्टेटमेंट में कहा गया है कि सिनेमेटोग्राफर सेंथल की वाइफ रूही गारू का गुरुवार दुपहर दो बजे निधन हो गया है। शुक्रवार को जुबली हिल्स महा प्रस्थानम में सुभा नौ बजे उनका अंतिमसंसकार होगा। बता दे कि फैंस रूही के निधन से काफी दुखी हैं और उन्हें मिस्स कर रहे हैं। कई सारे फैंस उनकी थ्रोवएक फोटो भी शेयर कर रहे हैं। रूही भले ही फिल्म इंडस्ट्री का हिस्सा नहीं थी लेकिन उन्हें फिल्में काफी जादा पसंद थी वो अक्सर ही फिल्मों के सेट्स पर जाया करती थी बता दें कि रूही और सेंथिल की शादी साल 2009 में हुई थी इस शादी से दोनों को दो बेटे भी हैं बता दें कि रूही की बिमारी के बारे में संदिल को पहले से ही पता चल गया था और उन्होंने रूही के साथ कुछ समय बिताने के लिए पहले से ही काम से ब्रेक ले लिया था